हे गाईज ग्राविटी यानि गृत्वा कर्शन की कहानी आपने जरूर सुनी होगी कि किस तरह एक सेब आईसेक न्यूटिन के सर पर आकर गिरता है और उन्हें यूनिवर्सल ग्राविटेशन लौ के बारे में पता चलता है लेकिन दुनिया में कुछ ऐसी भी जगाहे हैं ज जहां गृत्वा कर्शन काम नहीं करता इन्वर्टेट वाटरफॉल दोस्तों वाटरफॉल आपने कई बार देखे होंगे वो किसी पहार से नीचे की और गिरते हैं लेकिन अब नजर डालिए इस वाटरफॉल पर जो विल्कुल उटी दिसा में बैता है और इस नैच्रल घ गटना को आप रिपब्लिक आफ चीली में देख सकते हैं यह गटना आपको किसी जादू की तरह लगेगी लेकिन यह जादू नहीं है इस वाटरफॉल को देखकर ऐसा लगता है कि यह फिजिक्स के किसी नियम का पालन नहीं करता लेकिन इस गटना के पीछे एक जैन्विन एक्स्प्लेनेशन है जो कि यहाँ चनले वाली त्री जवाओं के जोके हैं जो इस पानी को नीचे गिरने नहीं देते इसलिए इस वाटरफॉल का पानी नीचे गिरने की बजाए उपर बहता है और दुनिया में केवल इसी वाटरफॉल के साथ ऐसा नहीं हो था क्यूंकि इस तरह की किश वाटरफॉल इंडिया और ऑस्टेरिया में भी देखे गए हैं इस रहस्य में जगा को साल 1939 में जियोर्ज प्रेइसर नाम के एक इन्वेंटर में खोजा था एक दिन जंगल में घूंगते हुए इन्हें आचानक चक्कर आने लगे और उनका कमपास बिना रुके बहुत ही तेज गती से लगातार घून रहा था जिस वज़ा से साइंटिस्ट इस रहस्य में जगा के पीछे का रहस्य किसी भी तरह सुलजाना चाहते थे इसलिए जहां उनका कमपास अजीब हरकत कर रहा था उन्होंने उस पूरी जगा को खरीद लिया जिसके बाद उन्होंने इस जगा एक घर बनाया और उन लोगों को इन्वाइट करना सुरू किया जो इस जगा का जादू देखना चाहते थे जिसके बाद इस जगा के चर्चे पूरे कैलिपोर्निया में होने लगे इस जगा आने वाले लोग किसी भी एंगल पर खड़े हो सकते हैं लेकिन नीचे नहीं गिर थे और इस जगा पानी नीचे गिरने की बजाए उपर उड़ता है ठीक इसी तरह इस वीडियो में यह गिंद भी नीचे लुड़कने की बजाए उपर चर रही है इस जगा के बारे में ऐसा कहा जाता है कि यहां बहुत ज़ादा मैगनेटिक फिल्ड है लेकिन इसके पीछे का जैन्विन रीजन अभी भी अनकिलियर है इसके बाब जूद यह जगा लोगों के बीच काफी पॉपिलर है जिस कारण से इस जगा को साल 2014 में कैलिफोर्निया की हिस्टॉरिकल साइट में सामिल किया गया था माउंट एरगैस इस तरह की एक और जगा अर्मेनिया के वैस्ट में इस्तित है जो टर्की के बॉर्डर से 30 किलो मीटर दूर है जहां हर साफ हजार फूरिजट इस जगा होने वाले करिचमे को देखने के लिए आते हैं जो इस जगा पहार पर अपनी गाड़ी रोकते हैं और देखते हैं कि किस तरह उनकी गाड़ी लौक होने के बावजूद आगे बढ़ने लगती है इसके अलावा यहां बहने वाली नदी भी नीचे से उपर की तरफ बहती है और यहां से गुजरने वाले लोगों का कहना है कि इस जगा उपर चड़ाई करना नीचे उतरने के मुकाबले काफी असान होता है क्योंकि इस जगा किसी भी तरह का ग्रैविटेशनल पोर्स काम नहीं करता इसके अलावा आज भी यह जगा साइन्टिस्ट के लिए एक पहली है मैगनेटिक हील इन कैनेडा कैनेडा की न्यू ब्रंस्विक प्रोवियंस में एक अद्भुच चमतकारी पहाड मौजूद है जहां बहुत ही अजीबों गरीब चीज़े होती है और आप देख सकते हैं कि इस रहा समय जगा पर कार किस तरह नीचे जाने की बज़ाय उपर जा रही है इस जगा होने वाली इस अजीब घटना का पता लोगों को साल 1930 में चला था जिसे देखकर यहां ड्राइविंग करने वाले ज़्यादतर ड्राइवर हैरान हो जाते थे क्यूंकि ब्रेक से प्यार हटाने के तुरंत बाद उनकी कार वापस पहाड पर चड़ने लगती थी इस घटना को अभी कोई सुल्जा नहीं पाया है जिस वज़ा से कई लोग इस जगा को भूतहा कहते हैं जबकि कुछ लोग इसे ऑप्टिकल इल्लूजन मानते हैं लेकिन इस जगा होने वाली घटनाओ का कारण इस सड़क की बनावट है जो देखने में उचाई पर लगती है पर असल में यह एक धलान है जहां से गाडियां नीचे लुड़कने लगती है पर यह भी इस जगा का पूरा सज नहीं है कि यहां सिर्फ ऐसा ही होता है क्योंकि यहां बिना जाए कुछ भी कहना थोड़ा मुस्किल है हुवर डैम यह जगा युनाइटेड इस्टेट के इस्टन पार्ट में मौजूद लोगों के घुमने के लिए सबसे बड़ी अट्रेक्शन है जो किसी भी इंसान का सिर्फ घुमा सकती है इस डैम की पावर और साइच दोनों ही कमाल की है लेकिन आप सोचेंगे कि यहां ग्रैविटेशनल फोर्स कहा है तब हम आपको बताने चाहेंगे कि अगर आपको यहां जाने का मौका मिले तब आप यह एक्सपेरिमेंट जरूर करना इस एक्सपेरिमेंट में आप इस डैम की उचाई पर खड़े होकर किसी बोतल से पानी को नीचे गिराना और आप देखकर हैरान रह जाओगे कि पानी नीचे गिरने की बजाए आपको हवा में उपर उड़ता दिखाई देखा साइंटिस्ट इस घटना की वज़ा हुवर डैम की बनावट को बताते हैं जिससे इस जगह चलने वाली हवाव की तागत बढ़ जाती है और किसी भी चीज को नीचे गिराने पर वह हवा में उड़ने लगती है दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को ऐसी ही और वीडियो स्पाने के लिए तो हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए अमेजिन टॉप पाइफ चैनल को